हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Archana. Welcome to my channel Foodship. आज मैं बना रही हूं barfi. इस barfi को बनाने में लगते हैं सिर्फ पाँच मिनट और इसमें जो मैंने Ingredients यूज किए हैं वो भी सिर्फ पाँच ही हैं। खाने में ये बहुत ही लाजवाब लगता है और बनाने में बिल्कुल समय नहीं लगता। तो आइए बनाते हैं इसे। इस barfi को बनाने के लिए एक हैवी तले का पैन लें या इस तरीके से आप नॉन स्टिकी पैन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें डाल दिया है मैंने एक कप दूध और दूध के ऊपर की जो मलाई होती है वो ले लिया है मैंने एक कप। अब गैस का फ्लेम हाई पर करें और जब तक कि ये मलाई जो है अच्छी तरह मेल्ट नहीं हो जाता है इसमें, यानी मिक्स नहीं हो जाता है, इसे हम चला लेंगे। बस आप देख रहे हैं ये जो मलाई है इसमें अच्छी तरह मिक्स हो गया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप नारियल का पाउडर। मार्केट में नारियल का पाउडर आपको बहुत ही आसानी से मिल जाता है। इसी के साथ मैं डाल रही हूँ एक cup milk powder. तो मैंने इसमें डाला है एक कप दूध, एक कप दूध के ऊपर की मलाई, एक कप नारियल का पाउडर और एक cup milk powder डाला है। बस गैस का फ्लेम हाई पर करें और इसी तरीके से लगातार चलाते हुए इसे मिक्स करते रहेंगे। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, आप इसे कभी भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। मान लीजिए घर में गेस्ट आने वाले हैं या आपको ऐसे ही कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है तो इसे आप पाँच मिनट में फटाफट से बना सकते हैं। बस लगातार इसी तरीके से चलाते रहेंगे और गैस का फ्लेम आप हाई पर कर लें। आप इसमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हैवी तले का पैन यूज करें। इसमें क्या है ना कि दूध है और ये जो मलाई वगैरह होता है इसमें ये जल्दी से चिपकने लगता है, इसलिए नॉन स्टिकी पैन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो बहुत अच्छा, नहीं तो आप हैवी तले का पैन या बड़ा कढ़ाई वगैरह यूज कर सकते हैं। बस आप देख सकते हैं ये जब इस तरीके से दिखने लगे ना सूखा हुआ, तब इसमें हम ऐड करेंगे चीनी। तो चीनी मैंने लिया है एक कप से थोड़ा सा कम, आप चाहें तो एक कप डाल सकते हैं। और इसी के साथ मैं डाल रही हूँ ये केवड़ा Essence. इसकी जगह आप इलायची का पाउडर एक छोटा चम्मच इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल हो वो आप डाल सकते हैं। इससे क्या है, मिठाई में बहुत ही अच्छी सी महक आ जाती है और अच्छा लगता है। बस गैस का फ्लेम हाई पर करें और जब तक कि ये चीनी अच्छी तरह इसमें मिक्स नहीं हो जाता है और ये जो मिक्सचर है अच्छी तरह सूख नहीं जाता है, इसे हम पकाते रहेंगे। चार से पाँच मिनट, छः मिनट, बस इतना ही समय इसमें लगता है, इससे ज़्यादा समय नहीं लगता है क्योंकि हमने इसे लगातार हाई फ्लेम पर ही पकाया है। जब इस तरीके से ये मिक्सचर दिखने लगे तो गैस का फ्लेम बंद कर दें और एक प्लेट में इसे निकाल लेंगे। प्लेट में निकालने से पहले घी से या ऑयल से इसे इस तरीके से ग्रीस कर लें। बस अब इस मिक्सचर को इसमें पलट देंगे।
अब आप इसे पतला या मोटा जैसा मर्जी फैला लें। आप देख सकते हैं कितना फटाफट से ये बनकर तैयार हो गया ना। और इसे सेट होने में भी बहुत कम समय लगता है, आधे से एक घंटे में ये अगर आप इसको बाहर रखते हैं ना तो ये अच्छी तरह सेट हो जाता है। या आपको बहुत जल्दी है, जैसे कोई गेस्ट आने वाले हैं और आपको फटाफट से ये रेसिपी उनके सामने सर्व करनी है, तो आप इसे फ्रिज में रख दें, ये तुरंत ही तैयार हो जाएगा। और इसमें जो हमने मलाई डाला है ना, उसकी वजह से क्या है, इसमें बहुत अच्छी सी सॉफ्टनेस बनी रहती है हमेशा। अगर आप इसको दो तीन दिन बाद भी खाते हैं ना तो भी ये मिठाई जो है बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी लगता है। बस अच्छी तरह इसे फैला लें। आप चाहें तो इसके ऊपर अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं इसको और अच्छा सा लुक देने के लिए। बस एक घंटे के लिए मैंने इसे किचन में ही छोड़ दिया था और ये बहुत ही अच्छी तरह सेट हो गया है। तो अब इसे कट कर लेते हैं। इसे आप कट भी छोटा या बड़ा जैसा मर्जी कट कर सकते हैं। आपको काटने से भी अंदाज़ा लग रहा होगा कि ये कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही सॉफ्ट लगता है ये खाने में। इसे बनाकर आप हफ्ते दिन आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे भी अब त्यौहार आ रहा है, दीपावली आ रही है, तो हम हमारे पास इतना समय भी नहीं होता है कि हम कोई मिठाई बनाने में इतना समय लगाएं, पूरा दिन लगाएं। तो ये सब चीज़ें क्या है कि आप फटाफट से बनाकर तैयार कर सकते हैं और खाने में भी अच्छा लगता है। आपको मैं तोड़ के दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट बना है ये। इसे आप फ्रिज में भी रख देंगे ना तो भी ये ऐसे ही लगेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और यकीन मानिए इसे आप ज़रूर ट्राई करें। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना देखने में। तो बस ये हमारा नारियल की बर्फ़ी बोलें आप या मिल्क पाउडर की या दूध की बर्फ़ी, जो मर्ज़ी आप बोलें, लेकिन खाने में तो इसका किसी भी मिठाई से कोई मुकाबला नहीं है, इतना लाजवाब लगता है ये। तो बस उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, share करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। ज़्यादा से ज़्यादा जितना आप कर सकते हैं ना share, उतना आप करें और comment ज़रूर किया करें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मेरी कोई भी रेसिपी आप देखते हैं तो उसके बारे में आप comment करके बताया करें। इससे हमें पता चलता है कि आपको क्या अच्छा लगता है या आपको क्या नहीं अच्छा लगता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.